गुड इवनिंग, मेरा नाम प्रगति है और मैं स्टूडेंट हूँ कॉलेज में। मैं बचपन में सुना था कि आपके इसमें कलर्स, होली कलर्स या पाउडर्ड कलर्स ऐसा को यूज़ करना अलाउड नहीं है। मैं जानना चाहती थी ऐसे क्यों है?
बहन ने सवाल पूछा है कि बचपन में उन्हें सुना है कि इस्लाम में coloured powder, Holi powder use करना हराम है। ऐसी कोई भी कुरान की आयत नहीं है या हदीस नहीं है जिसमें लिखा है कि रंग के पाउडर इस्तेमाल करना फ़ी नफ्सी हराम है। लेकिन ये लिखा है कि दूसरे मज़ाहिब में जो चीज़ है, जो फेस्टिवल्स है, उसके बुनियाद पे आप उसका नकल करेंगे तो वो गलत है। तो रंग बिरंगी पाउडर फी नफ्सी इस्तेमाल करना, मिसाल के तौर पे मैं डॉक्टर हूँ, अगर किसी को ज़ख्म लगता है तो मैं लाल दवा लगाता हूँ, लाल पाउडर, लाल पाउडर, तो लाल पाउडर इस्तेमाल करना, क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, तो रंग बिरंगी पाउडर करना हराम नहीं। लेकिन अगर आप होली के बारे में कह रहे हैं तो ये एक फेस्टिवल है, ये एक फेस्टिवल है जो गैर मुसलमान मनाते हैं, तो वो फेस्टिवल को मनाना जो कुरान और हदीस के खिलाफ है, ऐसा फेस्टिवल वो गलत है। लेकिन पाउडर इस्तेमाल करना पर से फी नफ्सी गलत नहीं है। पर वो फेस्टिवल के पीछे आप देखेंगे क्या क्या वजह वो फेस्टिवल कर रहे हैं। जब आप वजह देखते हैं फेस्टिवल के बारे में तो पता चलता है कि वो वजह कुरान और हदीस के खिलाफ है। तो आप वजह देखेंगे कि कोई भी फेस्टिवल वो गैर मुसलमान क्यों बना रहा है। अक्सर आप जब तहकीक करेंगे ये वजह कुरान और हदीस के खिलाफ जाती है, चाहे वो कोई भी फेस्टिवल हो, चाहे वो क्रिसमस हो, चाहे वो गणपति हो, तो ये फेस्टिवल के आप पीछे जाएंगे, उसकी हिस्ट्री जानेंगे तो अक्सर वो कुरान और हदीस के खिलाफ है, इसीलिए इसे मनाना गलत है।
अ, मैं स्टूडेंट हूँ, मैं साइकोलॉजी में इंटरेस्ट रखती हूँ। तो मैंने साइकोलॉजी में अ, कुछ ऐसे ही ब्लॉग्स वगैरह पढ़ा था कि हम लोग जब पैदा होते हैं, हम लोग में बचपन से स्किल्स होते हैं डांस के लिए, म्यूज़िक के लिए या वॉइस मॉड्यूलेशन ऐसे कुछ। तो अ, मैं जानना चाहती हूँ कि अ, कोई मुस्लिम है तो इसमें करियर क्यों नहीं कर सकते? Dance and music allowed क्यों नहीं है?
बहन का सवाल है क्या वो साइकोलॉजी की स्टूडेंट है और वो ये कहती है कि इंसान में कुछ ऐसे जीन जो स्किल्स पैदा होते हैं डांसिंग के या मॉडलिंग के, तो इस्लाम में डांसिंग और मॉडलिंग क्यों हराम है? मैं भी डॉक्टर हूँ, मैं जानता हूँ there is genetics jeans है, लेकिन ये कहना कि स्किल्स, एक अगर आपके अल्लाह ने कुछ आपको हुनर दिया है आपके जीन्स में, उस हुनर का सही फायदा भी उठा सकते, गलत भी। वो हुनर की कई चीज़ें हो सकते, उससे आप एथलीट बन सकते, उससे आप अच्छे काम कर सकते, उससे आप डांसिंग भी कर सकते। तो ये ज़रूरी नहीं कोई स्किल आपके पास है तो उस स्किल का गलत इस्तेमाल करे। कोई बोला कि मुझे भाई अच्छी मेरे हाथ की सफाई, हाथ मैं अच्छे से घुमा सकता हूँ तो मैं चोरी करूँगा। वो हाथ की सफाई से आप अच्छे काम भी कर सकते हैं ना, हाथ की सफाई से सर्जरी कर सकते, इंसान की जान बचा सकते, डॉक्टर बन सकते, उसी हाथ की सफाई से चोरी भी कर सकते। तो हाथ की सफाई का हुनर है अगर आपके पास, उसका अच्छा इस्तेमाल करो। जो आपका मेन सवाल था कि इस्लाम में डांसिंग और मॉडलिंग क्यों हराम है, इस्लाम में वो चीज़ जो आपको कुरान और हदीस से दूर लेके जाती है वो हराम है, क्योंकि इस्लाम में मानते हैं हम हमारे ख़वातीन, हम औरतों की इज्जत करते हैं और हम नहीं चाहते कि उनकी नुमाइश करें। हम देखते हैं कि वेस्टर्न वर्ल्ड, जब वेस्टर्न वर्ल्ड कहती है in the name of women's liberalisation, the western society in the name of women's liberalisation actually they are degrading the women. In the name of women's liberalization, they are degrading her to a status of mistresses, concubines, society butterflies, which are hidden behind the colorful screen of art and culture. Western society कहती है कि हम ख़वातीन को बढ़ावा देते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, वो उसूलन क्या कर रहे मीडिया के ज़रिए in the name of art and culture, art और कल्चर के नाम पे वो क्या कर रहे हैं, वो ख़वातीन को जलील कर रहे हैं। मैं आपको मिसाल देता हूं, आप जो कह रहे हैं मॉडलिंग, मॉडलिंग क्यों करते हैं ऐड के लिए? एक बहुत फेमस ऐड है, जो ऐड है बीएमडब्ल्यू का। आपने सुना होगा बीएमडब्ल्यू के बारे में, जो गाड़ी है जो नौजवान उसे पसंद करते हैं, वो मर्सिडीज के लेवल की है। मर्सिडीज का स्टेटस है, बीएमडब्ल्यू का भी इक्वल स्टेटस है, लेकिन नौजवानों के लिए वो फास्ट गाड़ी है, उसका पिकअप बहुत फास्ट है। उसके अंदर एक ऐड में, एक मशहूर ऐड, मशहूर ऐड के बारे में मुझे एक शख्स ने कहा कि बीएमडब्ल्यू की मशहूर ऐड है जिसके आगे एक लड़की खड़ी है, लड़की खड़ी है बिकनी के साथ, और वो ऐड के आगे लिखा है test drive her now, who the girl of the car. Test drive her now मतलब इसको घुमाओ, किसको, लड़की को क्या गाड़ी को? तो इस ऐड के जरिए, ये ऐड हमारी खवातीन, हमारी वालदा, हमारी बहन, हमारी बीवियों को बेच रहा है। मैं पूछता हूं, गाड़ियां अक्सर आदमी चलाते, खवातीन थोड़ी।
फिर भी आदमी को मुतासिर करने के लिए ये मॉडलिंग के ज़रिए, ये डांसिंग के ज़रिए ख़वातीन की नुमाइश हो रही है। तो ये western culture in the name of women's liberalisation वो क्या कर रहे, वो ख़वातीन को जलील कर रहे। इसीलिए इस्लाम में, जैसे कि मैंने कहा मेरे तकरीर में, हम ख़वातीन की इज्जत करते और हिजाब में मानते हैं, इसीलिए हम हमारे ख़वातीन की नुमाइश नहीं करते। इसीलिए ख़वातीन का सारा जिस्म ढका होना चाहिए, सिर्फ चेहरा और हाथ दिख सकता है। इसीलिए ये डांसिंग और मॉडलिंग कुरान और हदीस के खिलाफ है, इसीलिए इस्लाम में खिलाफ है। Hope that answers the question.
तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। इसमें एक छोटी बच्ची सी उन, उन्होंने जो है वो सवाल किया Dr Zakir Naik से कि क्या आ, मतलब मुसलमान जो है वो होली क्यों नहीं सेलिब्रेट कर सकते, मतलब कलर्स वगैरह ख़ुद को क्यों नहीं लगा सकते हैं, इसका मतलब कोई रीज़न। दूसरा फिर उन्होंने सवाल जो है वो ये किया कि मॉडलिंग, डांस और म्यूज़िक जो है ये इस्लाम में क्यों नहीं अलाउ है, मतलब किस वजह, किस बिना पे जो है। हालांकि मैं एक साइकोलॉजिस्ट हूँ और मैंने ये चीज़ पढ़ी हुई है कि जो है ना इंसान जब पैदा होता है तो उसके अंदर ये स्किल्स होती हैं, तो ये फिर स्किल्स मतलब क्यों है, अगर इंसान मतलब इस्लाम में ये चीज़ क्यों नहीं अलाउ है। पहला तो उन्होंने जो जवाब दिया उनकी होली के बारे में, इसके बारे में बात क्या करनी है ये लोग आप लोग जानते होंगे कि आजकल पाकिस्तान में जो है ना वो हमारे यूनिवर्सिटीज़ का माहौल इस तरह का हो गया हुआ है कि लाहौर की बेशतर यूनिवर्सिटीज़ जो है ना उनमें जो है ना वो होली सेलिब्रेट हो रही है। लास्ट टाइम भी हुई थी, उससे पीछे भी एक दफ़ा हुई थी, जो है वो उनका फेस्टिवल होते हैं, उन, उन्होंने वहाँ पे जो है वो होली सेलिब्रेट की थी। मतलब यहाँ पे जो है वो इस्लाम एक चीज़ ये कह रहा है कि आप किसी भी किस्म की किसी दूसरे मज़हब की मुशाबत करेंगे वो बिल्कुल हराम है, लेकिन हमने जिनसे सीखना है, मतलब इन्हीं लोगों ने इन्हीं लोगों ने जो है वो बड़े हो के जो है वो अहदों पे बैठना है, हमारे पाकिस्तान को संभालना है, ये जो लोग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, डिग्रियां हासिल कर रहे हैं, लेकिन जिन्होंने हम हमें आके बताना है पढ़ लिख के, मतलब हमारी आवाम को बताना है, वो ख़ुद ये चीज़ें कर रहे हैं। तो मतलब आप खुद ही देखें कि आगे होना क्या है, आगे क्या हाल होगा इस चीज़ इस चीज़ का। मतलब वो लोग ही इन चीज़ों में जा रहे हैं जो इस्लाम में बिल्कुल बाकायदा एलानिया हराम बोल दी गई हैं। इसी से मुतल्लिक उनका दूसरा सवाल भी था कि जैसे डांस और म्यूज़िक और मॉडलिंग जो है वो इस्लाम में क्यों हराम है। तो ये चीज़ पे तो मतलब आज का मुसलमान ख़ासकर पाकिस्तान में जो है वो ये चीज़ डंके की चोट पे तो कह ही नहीं सकता कि हम लोग ऐसे नहीं हैं। तो आप लोग देख लें टिकटॉक पे देख लें रश लगा हुआ है, इंस्टाग्राम पे देख लें रश लगा हुआ है, यूट्यूब पे देख लें और उसके अलावा फेसबुक पे देख लें, ऑल ओवर प्लेटफॉर्म्स पे जो है वो आपको सिर्फ गाने ही गाने या उन पे डांस और ये सारा कुछ। और यूनिवर्सिटीज़ की तो बात ही छोड़ दें, हम हर रोज़ जो है वो ये चीज़ें देखते हैं, हमें हमारी आंखों से गुजरती हैं। यूनिवर्सिटीज़ में जो है एक तो नाइट फंक्शंस होते हैं, ऊपर से जो है वहाँ पे जो डीजे चल रहा होता है, ऊपर से वहाँ पे ड्रेसिंग और फिर डांस और पता नहीं फिर म्यूज़िक और नशे हो रहे होते हैं। मतलब ये हमारे जो है ना वो आगे से जिनको कह लो ब्यूरोक्रेट्स जिन्होंने निकलना है ना, वो आगे से हमारे जो है ना वो इस तरह के जा रहे हैं। तो मतलब एलानिया हराम है डांस, मॉडलिंग, म्यूज़िक और उसके अलावा जो उन्होंने होली पूछा था, ये सारा कुछ एलानिया हाल है, मतलब हराम है पाकिस्तान में, लेकिन ये सब कुछ हो रहा है। और आजकल तो मतलब इस चीज़ पे कोई ना कोई रोकथाम, ना कुछ किसी किस्म का ना कोई बोल रहा है, हर बंदा जो है ना वो ट्रेंड को फॉलो करके जो है वो गुजरी जा रहा है इस चीज़ों से। ये बंदा कोई मतलब कोई इस चीज़ पे गौर ही नहीं कर रहा है कि मतलब जिस चीज़ के नाम पे ये मुल्क बनाया गया है उस चीज़ के नाम पे तो मतलब पहले फोकस कर लें हम लोग कि ये चीज़ें जो हैं वो हमारे लिए बेहतर हैं भी या नहीं हैं। तो फिर हम हम लोग मतलब ये कहते हैं कि हम पे जो है ना वो हमसे ज़्यादती हो रही है, हमारे से हमारे पे जुल्म हो रहा है। तो फिर जुल्म क्यों ना हो कि जब एक चीज़ की बुनियाद पे लेके ये मुल्क बनाया गया और फिर बाद में इस मुल्क के साथ जो किया जा रहा है, इसकी रवायतों के साथ, इसके इस्लामी कानून के साथ जो कि कभी नाफिज नहीं हो सका है इस्लामी कानून जो है, और जो अब तो जहाँ पे है था नाफिज वहाँ का हाल भी आप देख लें, जैसे कि सऊदी अरेबिया, उनका भी हाल देख लें, जहाँ पे प्योर इस्लामिक जो है वो कल्चर था, जहाँ पे हम लोग जो है वो डंके की चोट पे कहा करते थे कि यहाँ पे जो है ना वो हंड्रेड परसेंट इस्लामिक कल्चर है, लेकिन वो भी कुछ आने वाले सालों में जो है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाएगा। तो ये मतलब हमारा जो है ना वो अब कल्चर और हमारे इस्लाम जो है ना यहाँ तक आ चुका हुआ है। तो खैर हर जगह दुनिया में जो है वो अच्छे लोग भी पाए जाते हैं, बुरे लोग भी पाए जाते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो सूरत हाल नज़र आ रही है इन प्लेटफॉर्म्स पे जो है ना वो ज़्यादातर बुरे लोग ही नज़र आ रहे हैं। बुरे से मुराद यही म्यूज़िक, डांस और ये सारा कुछ उनके लिए कोई मतलब ये कोई बड़ी बात है ही नहीं, मतलब ये तो कोई मतलब मसला ही नहीं है उनके लिए। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।